इस हाईवे पर खुलेआम हो रही है जिस्म फरोशी। मात्र तीन सौ रुपए में युवतियाँ करती हैं जिस्म का सौदा। Ajmer National Highway पर खुलेआम चल रहा है जिस्म फरोशी का कारोबार। ना पुलिस का डर, ना प्रशासन की कोई फिक्र। मनचले युवक बेरोक टोक और बिना किसी भय के महँगी गाड़ियों में आते हैं और स्त्रियों के जिस्म का सौदा करते हैं। Rajasthan Patrika की टीम ने Sting Operation कर एक बार फिर एनएच आठ के इस काले सच को उजागर किया है। Rajasthan Patrika टीम के साथ तीन अन्य युवक दोपहर ढाई बजे बड़गांव पहुँचे तो डेरों में से पाँच युवतियाँ बाहर निकली। उनमें से तीन युवतियाँ कार के नजदीक आ गईं और साथ चलने के लिए कहने लगी। इस दौरान किसी ने पाँच सौ रुपए तो किसी ने तीन सौ रुपए बताए। आखिर तीन सौ रुपए पर बात बनी। टीम के सदस्यों ने जब पुलिस के आने और पकड़े जाने की बात कही तो एक युवती ने कहा कि पुलिस के डर से टेंशन फ्री रहिएगा। इन डेरों में पुलिस का क्या काम, आप तो बेफिक्र होकर अंदर चलिए। Rajasthan Patrika ने इससे पहले 24 मार्च 2015 के अंक में एनएच आठ का काला सच शीर्षक से खबर प्रकाशित कर इस देह व्यापार को उजागर किया था। इसके बाद कुछ दिन के लिए इस अवैध कारोबार पर अंकुश लगा, लेकिन पुलिस की ढिलाई के कारण दोबारा से जिस्म फरोशी का धंधा शुरू हो गया। ब्यूरो रिपोर्ट, पत्रिका टीवी।